नमस्कार friends, myself Dr. Shikha, स्वागत है आपके अपने channel Homoeo Boon में। friends, आज के video में हम बात करेंगे alcoholism के बारे में। alcoholism यानी कि अगर आपको शराब का एडिक्शन है या फिर अगर आपके किसी फ्रेंड को या फैमिली में किसी को या फिर किसी रिलेटिव को शराब पीने की बहुत बुरी आदत सी बन गई है और अगर आप उनकी आदत छुड़वाना चाहते हैं या फिर अगर आप खुद अल्कोहलिक हैं और अपनी आदत छोड़ना चाहते हैं पर छोड़ नहीं पा रहे हैं, तो ये video आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, क्योंकि आज की video में मैं आपको शराब का एडिक्शन छुड़वाने के लिए बहुत ही इफेक्टिव homeopathic medicine के बारे में बताने वाली हूँ, जिससे कि आप अपनी ये आदत हमेशा के लिए छोड़ सकें और एक अच्छी क्वालिटी लाइफ जी सकें। तो ये मेडिसिन आप उन सभी लोगों को दे सकते हैं जिनको शराब पीने की बहुत ज़्यादा आदत है। तो friends, homeopathic medicine बताने से पहले मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताना चाहती हूँ कि शराब या फिर अगर किसी और तरह का अगर आपको एडिक्शन है तो उसको छुड़ाने के लिए उस पर्सन का खुद का will power होना बहुत ज़रूरी है, खुद की इच्छा शक्ति होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर ऐसे पर्सन की इच्छा नहीं है खुद से शराब छोड़ने की या कोई और एडिक्शन है तो उसको छोड़ने की खुद से इच्छा नहीं है, तो क्या होगा कि एक तरफ वो पर्सन शराब पीता रहेगा और दूसरी तरफ अगर आप उनको मेडिसिन देंगे भी या अगर आप खुद मेडिसिन लेंगे भी तो मेडिसिन लेना पूरी तरह से वेस्ट है, क्योंकि ऐसी कंडीशन में मेडिसिन अपना असर नहीं दिखाती है। तो इसलिए पर्सन की इच्छा शक्ति का होना बहुत ज़रूरी है शराब को छोड़ने के लिए। तो चलिए बात कर लेते हैं पहली मेडिसिन के बारे में। तो पहली मेडिसिन है सल्फर 200। तो ये मेडिसिन होम्योपैथी में स्पेशली शराब को छुड़ाने के लिए स्पेसिफिकली यूज़ की जाती है और ये मेडिसिन बहुत ही अच्छा रिजल्ट भी देती है। ये मेडिसिन आपको कैसे लेनी है, तो सबसे पहले आपको ये मेडिसिन डेली सुबह लेनी है, 2 ड्रॉप्स direct टंग पर। तो पहले 15 दिन आपको ये मेडिसिन इसी तरह से लेनी है। उसके बाद आपको हर हफ्ते ये मेडिसिन सिर्फ एक बार लेनी है, मॉर्निंग में 2 बूंदें। friends, दूसरी मेडिसिन है सिफिलिनम 1M। ये दवा आपकी उस क्रेविंग को हटाती है जिसकी वजह से आपको शराब पीने की तलब उठती है। दूसरी चीज़, ये दवा उस कंडीशन में भी काम करती है जहाँ पर आपकी जेनेटिक हिस्ट्री रही है अल्कोहल लेने की। मतलब अगर आप शराब पीते हैं और अगर आपके फादर भी शराब पीते थे, उस, उनके फादर भी शराब पीते थे, एक जनरेशन से आपकी फैमिली में शराब पीने की टेंडेंसी चली आ रही है, तो ये दवा उस टेंडेंसी को भी ख़त्म करती है। तो आपको सिफिलिनम 1M पोटेंसी में लेनी है और आपको ये दवा महीने में सिर्फ एक बार लेनी है। सपोज़ अगर आपने ये मेडिसिन आज ली और आज अगर 12 तारीख है तो आपको अगले महीने की 12 तारीख को ही ये दवा दोबारा लेनी है और इस दवा की आपको केवल 2 बूंद लेनी है direct टंग पर। तीसरा जो मेडिसिन है वो एक कॉम्बिनेशन की फॉर्म में है जिसका नाम है गोटॉक्स कॉम्बिनेशन, जो कि बैक्सन ब्रांड का है। ये जो दवा है वो आपके सभी तरह के एडिक्शन के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है, चाहे आप शराब पीते हैं या फिर आप सिगरेट पीते हैं या फिर आप अगर आप गुटखा खाते हैं तो टॉक्सिन्स को रिमूव करने के लिए आपकी बॉडी से और इन सभी चीज़ों की आदत को छुड़ाने के लिए ये फार्मूला बनाया गया है, क्योंकि ये सभी चीज़ें आपकी बॉडी में जाकर जहर का काम करती हैं और इन सभी के नशे को ख़त्म करने के लिए ये मेडिसिन बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है। आपको ये मेडिसिन कैसे लेनी है? ये मेडिसिन आपको दिन में 2 बार लेनी है, सुबह शाम 1 चम्मच पानी में 10 से 15 बूंदें डालकर आपको ये मेडिसिन लेनी है सुबह शाम, और साथ में आपको वो 2 मेडिसिन भी लेनी है जो मैंने आपको अभी बताई। friends, लास्ट में मैं आपको फिर से याद दिलाना चाहूँगी कि ये जो भी एडिक्शन छोड़ने का प्रोसेस होता है उसमें दवाई के साथ साथ आपकी अंदर की इच्छा शक्ति का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके अंदर की इच्छा शक्ति नहीं है, अगर आप शराब छोड़ने का मन ही नहीं है आपका, और आप सुपरफिशियली मेडिसिन ले रहे हैं तो आपकी कोई भी एडिक्शन छूट नहीं सकता है। तो आपकी इच्छा शक्ति का रोल बहुत बड़ा होता है। किसी भी एडिक्शन को आप अपने ऊपर हावी मत होने दें। इसलिए आपकी विल पावर का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अपनी विल पावर को मेंटेन रखें, अपनी विल पावर को स्ट्रॉन्ग रखें और ये मेडिसिन कंटिन्यू लेते रहेंगे तो आप शराब या फिर किसी और नशे की जो आदत है उसके चक्रव्यूह से बाहर आने में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, बहुत जल्दी बाहर निकल पाएंगे। तो आज के लिए इतना ही। तो अगर आपको video अच्छा लगा है तो लाइक करना ना भूलें। सेहत से जुड़े और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल बटन भी ज़रूर दबा दें। और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर ज़रूर करें, क्योंकि इंडिया में शराब का एडिक्शन बहुत सारे घर बर्बाद कर रहा है। बहुत सारे लोगों को इसकी ज़रूरत है कि किसी तरह से वो अपनी शराब को छुड़ा सके, अपने नशे की आदत को छुड़ा सके, क्योंकि इससे उनकी फैमिली पर बहुत बुरा असर पड़ता है, उनकी अपनी लाइफ पर बहुत बुरा असर पड़ता है। बहुत सारी बीमारियां भी इसके साथ चलती हैं, एक टाइम के बाद पूरा शरीर ख़त्म हो जाता है, तो बहुत ज़्यादा तबाह कर देने वाली चीज़ होती है ये। इसलिए आप ये video ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर ज़रूर करें। अगर इस video से कुछ लोगों की ज़िंदगी भी बच जाती है तो मेरे लिए ये एक बहुत पॉजिटिव बात होगी। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, सेहतमंद रहें, stay safe and stay fit. Thank you so much for watching, bye.